Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही इजी टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जिसे बनाना काफ़ी आसान है। घर के रखे कुछ सामान से ही बनके तैयार हो जाती है। घर में सभी को पसंद आने वाला है ये रेसिपी। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कच्चा आलू ले लिया है। तो यहाँ पे मैंने बड़े साइज़ के आलू लिए हैं। अगर आपके पास छोटे हो तो दो आप आलू ले लीजिए। अब हम क्या करेंगे, इसके छिलके को निकाल लेंगे। तो आलू को ना अच्छे से इसका हम छिलका निकाल लेने के बाद इसे हम पानी में डालेंगे। तो पहले ना आलू को अच्छे से धो लीजिए, क्योंकि आलू में ना बहुत सारी मिट्टी रहती है। और धोने के बाद फिर इसका हम छिलका निकालेंगे और फिर हम इसे ठंडे पानी में डालेंगे ताकि ये काला ना पड़े। तो ये देखिए आलू के हमने जो है ना छिलके निकाल लिए हैं। तो इसे हम एक बार पानी में डाल के धो लेते हैं। तो ये देखिए आलू को धोने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसे ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो कोई भी, चाहे मीडियम वाली ग्रेटर हो या बारीक वाली ग्रेटर हो, किसी से भी आप ग्रेट कर सकते हैं। तो सारे आलू को ऐसे ग्रेट कर लेना है। तो ये देखिए आलू को हमने ग्रेट कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसे धो लेंगे। तो इसे पानी में डालते हैं और इसे हमें अच्छे से ना दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो लेना है, ताकि इसकी जितनी भी गंदगी है वो निकल जाए। तो ये देखिए आलू को हमने अच्छे से दो से तीन बार धो लिया है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई हल्का सा गर्म हो गया। तो अब हम इसमें एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे। तो ये देखिए तेल भी गर्म हो गया। तो अब हम इसमें आधी चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। एक चम्मच यहाँ पे मैंने सफ़ेद वाली तिल ली है और साथ में हम इसमें आधी चम्मच काली वाली जो तिल होती है वो डालेंगे और हम इसे कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। तो इसे एक बार चला लेते हैं। तो ये देखिए हमने इसे कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें आलू डालेंगे। तो सारे आलू को ना इसमें अच्छे से डाल दीजिए। अब हम क्या करेंगे, इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। तो गैस को मीडियम रखें और आलू को चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए पका लीजिए। तो ये देखिए आलू को हमने दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। आलू का जो है ना हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है और ये हल्का सा सॉफ्ट भी हो गया है। तो बस अब हमें आलू को बहुत ही ज़्यादा नहीं पकाना है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी के करीब पानी लिया है। आप किसी भी कटोरी या कप से मेजरमेंट ले सकते हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब नमक लिया है। आधी चम्मच इसमें हम गरम मसाला पाउडर डालेंगे और साथ में यहाँ पे मैंने एक लाल मिर्च ली है।
तो इसे हमने बारीक से कट कर लिया है। आप चाहें तो इसके जगह लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं। अब हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच कस्तूरी मेथी डालेंगे और इसे हल्का सा चलाने के बाद हम इसमें एक उबाल आने देंगे। आप इसमें ना मसाले अपने हिसाब से रखिए, मैंने यहाँ पे सिंपल मसाले का यूज़ किया है। तो ये देखिए इसमें उबाल आ गया है, तो एक बार इसे चला लेते हैं। अब हम इसमें चावल का आटा डालेंगे। तो जिस कटोरी से हमने पानी लिया था ना, उस कटोरी से हमें आधा चावल का आटा लेना है। तो यहाँ पे मैंने आधी कटोरी चावल का आटा लिया है, तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स करना है। तो इसे लगातार चलाते हुए ना दो मिनट के लिए पका लीजिए, क्योंकि बहुत ही जल्दी चावल का आटा ना पानी को सोख कर लेती है। तो देख सकते हैं पानी जो है वो अच्छे से चावल के आटे ने सोख ली है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और फिर भी हम इसे हल्का सा चला लेंगे ताकि ये चिपके ना। तो बस ये डो के फॉर्म में आ गई है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो इसे हल्का सा ही ठंडा करना है, इतना ठंडा करना है हमें कि हाथों से इसे हम टच कर सकें। तो ये देखिए इसे हमने हल्का सा ठंडा कर लिया है। अब हम इसमें डाल, बाउल में डालेंगे। तो सारे मिक्सर को ना बाउल में डालिए। और उसके बाद अब हम क्या करेंगे, हाथों में हल्का सा तेल लगा लेंगे और हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि इसमें जो भी हल्की फुल्की गांठें भी हो वो भी मिक्स हो जाए। तो हाथों से इसे अच्छे से प्रेस करते हुए हमें इसे मिक्स करना है। तो जैसे आटा लगाते हैं ना वैसे ही। तो ये देखिए इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, फिर से हाथों में हल्का सा तेल लगाएंगे और नाश्ते को बनाएंगे, क्योंकि ये हल्का सा ना हाथों में चिपकता है। अब हम थोड़े सा लोई लेंगे नींबू के आकार का और हाथों से इसे पहले गोल करते हुए हम इसे ट्रायंगल शेप में बनाएंगे। आप इस नाश्ते को अपने मनपसंद शेप में बना सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। तो यहाँ पे मैं इसे ट्रायंगल शेप दे रही हूँ। तो इसका किनारा अच्छे से सेट कर दीजिए, क्योंकि चावल का आटा ना बहुत ही जल्दी क्रैक हो जाता है। तो इसे अच्छे से सेट करते हुए, तो ये देखिए हमने नाश्ते को बना लिया। तो इसे हम रख देते हैं प्लेट में। और इसी तरह से हमें सारे नाश्ते बना के तैयार करना है। तो हाथों में पहले नींबू के आकार का लोई ले लीजिए, हाथों से अच्छे से गोल कर लीजिए और हाथों में हल्का सा तेल ज़रूर से लगा लें, क्योंकि ये चिपकता है हाथों में। और फिर हम इसे ट्रायंगल शेप देते हुए इस नाश्ते को बनाएंगे। ये देखिए, तो बस इसी तरह से हमें सारा नाश्ता बना के तैयार कर लेना है। आप इस नाश्ते को ना दो से तीन दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको खाने का मन हो गर्मा गर्म फ्राई करके आप इसे खा सकते हैं। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ।
तो यहाँ पे मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छा सा गरम होना चाहिए। अब हम इसमें एक एक करके नाश्ते को डालेंगे। तो एक बार में तेल में जितना नाश्ता आए उतना नाश्ता डालें और ध्यान रहे तेल पहले अच्छा सा गरम कर लीजिए। जब तेल अच्छा सा गर्म होगा तभी ये नाश्ता अच्छे से बनेगा, नहीं तो ये ना बिखर जाएगा। तो गैस को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही रखना है और एक साइड से हम इसे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम साइज़ पे ही फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, ये एक साइड से हल्का सा फ्राई हो गया है। तो अब हम इसे दूसरे साइड से फ्राई करना है, तो इसे हम पलट देते हैं। तो सारे नाश्ते को एक एक करके पलट दीजिए और दूसरे नाश्ते को फिर से हमें दो से तीन मिनट के लिए मीडियम आंच पर रखना है। तो इसे एक बार और पलट देते हैं। तो इस नाश्ते को ना अच्छे से उलट पुलट के हमें फ्राई करना है, क्योंकि ये नाश्ता हल्का सा टाइम लेता है फ्राई होने में। तो गैस को ना मीडियम ही रखें, स्लो आंच पे से फ्राई ना करें। तो बस नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है, देख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस नाश्ते को प्लेट में निकाल लेंगे। तो एक एक करके ना नाश्ते को प्लेट में निकाल लीजिए और बचे हुए नाश्ते को हमें ऐसे फ्राई कर लेना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो इस नाश्ते को ना फ्राई होने में छः से सात मिनट आराम से लग जाता है। तो इसे अच्छे से फ्राई होने के बाद ही सर्व करें, नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है नाश्ते में। तो फिर से हमें इसमें एक एक करके फिर से नाश्ते को डालेंगे और दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई होने देंगे। तो इस नाश्ते को ना एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर में सभी को पसंद आने वाला है ये रेसिपी और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप इसे अपने फैमिली फ्रेंड में भी शेयर कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ऐसी नई नई रेसिपी लाती रहती हूँ। तो मिलती हूँ एक अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।